So it was a normal day in the market and yet alarming. मतलब ऐसा कुछ चीजें हुआ है जो थोड़ा सा हमें कॉशियस करने में मजबूर कर देगा, जो हम आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले आप सबको हैप्पी हनुमान जयंती। मैं आशा करता हूँ एंड I hope कि लॉर्ड हनुमान आप लोगों के जीवन से संकट को दूर कर दे और आप लोग बहुत अच्छी तरीके से without any fear of losses trading career पे आगे जा पाए। तो hey everyone, welcome back to my YouTube channel the Bengal trader. I hope you guys are doing well. अभी हम डिस्कस करेंगे आज मार्केट कैसे प्ले आउट किया, कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल्स था, कहां पे हमारा ट्रेड बना, एंड कल यानी कि ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल को हम किस तरह से बैंक निफ्टी और निफ्टी में ट्रेड करेंगे। कल बैंक निफ्टी का एक्सपायरी होने वाला है, कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल्स होने वाला है, सब कुछ ये वीडियो में डिस्कस करेंगे। ओके, लास्ट एनालिसिस वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि बैंक निफ्टी एक ट्रेंड लाइन जैसे इस चीज को Follow कर रहा है, जब तक इसके नीचे प्रॉपरली कैंडल क्लोज नहीं होगा तब तक सेलिंग प्रेशर मार्केट पे नहीं आएगा, तब तक कहीं ना कहीं बाइंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। आज भी गैप अप ओपन हुआ, just like previous day market पे सेलिंग आया, उसके बाद मार्केट पूरा साइडवेज हो गया, यहाँ पे कैंडल क्लोज कर दिया, फिर भी साइडवेज ही रहा है, तो कल हमें एक अच्छा खासा डे देखने को मिल सकता है। अच्छा, अलार्मिंग चीज कौन सा था? अलार्मिंग चीज ये था कि इंडिया Vix वाज एब्सोल्युटली मतलब ब्रेक ब्रेक डाउन हो चुका था इंडिया Vix का। ये बहुत रेयर मिलता है, आप जाके एक बार पहले जाके एक बार सर्च कीजिएगा, इस तरह का इस तरह का एकदम प्लमर डाउन होना इंडिया Vix अपने आप में भी अच्छा नहीं होता है। जैसे होता है ना कि इंडिया Vix एक ऐसा मेजर मेजरमेंट होता है कि ज्यादा अच्छा भी नहीं, ऊपर भी अच्छा नहीं होता है, ज्यादा नीचे भी अच्छा नहीं होता है, तो कहीं ना कहीं ये हमें एक प्रॉब्लम कर सकता है। क्यों? Because India Vix आ रहा है अपने धीरे धीरे ऑल टाइम लो के आसपास, मतलब ये आठ रुपए जो कि फिफ्टी टू वीक का भी हम लो बोल सकते हैं, और कहीं ना कहीं एक बाउंस एरिया भी है। अगर इंडिया Vix यहां तक आ जाता है एक आध दिन में और उसके बाद एक बाउंस मारता है, तो वो बाउंस में पूरा स्टॉक्स और पूरा इंडेक्स मतलब एक एक बहुत अच्छी तरीके से एक फॉल डाउन कर जाएगा। Because India Vix को आज नहीं तो कल तो बढ़ना ही है, और अगर इंडिया Vix बढ़ता है तो कहीं ना कहीं मार्केट पे अनसर्टेनिटी रिटर्न आता है और वहां पे हमें मार्केट पे जो स्मूथनेस है वो स्मूथनेस देखने को नहीं मिलता है। तो कहीं ना कहीं क्या हुआ था, आज अच्छा खासा मार्केट ऊपर तो गया था, लेकिन इंडिया Vix का अपने आप में गिर जाना एक कॉशियस हमें दिखा सकता है कि आने वाले टाइम पे एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है, और उसका ही झलक हमें देखने को मिला कि बाइंग कैंडल्स में प्रेशर कम हो रहा है, सेलिंग कैंडल्स में प्रेशर ज्यादा हो रहा है। तो अब हम कैसे प्लान करेंगे? देखिए, अब हम सिंपल प्लान करेंगे कि अब हम थोड़ा सा सेल ऑन राइज देखेंगे, unless and until market doesn't go and closes above this level, जो कि हो जाएगा 48,000 ये जोन को मैं हटा देता हूं या फिर इसको मैं थोड़ा सा नैरो डाउन कर देता हूं। जब तक मार्केट पे मार्केट इसके ऊपर जाके आप कैंडल क्लोजिंग करना शुरू नहीं करता है, जो कि हो जाएगा 48,080 के ऊपर, जब तक मार्केट अब बैंक निफ्टी क्लोजिंग करना चालू नहीं करता है, 15 मिनट कैंडल आधा घंटा सस्टेन नहीं करता है, तब तक मार्केट पे हम सेल ऑन राइज ही देखेंगे। तो अगर मार्केट कल 24 April को फ्लैट ओपन होता है, ऊपर जाता है, ये जो स्विंग है इसके ऊपर निकलते ही हड़बड़ी करके बाई मत कीजिएगा, मैं बार बार बता रहा हूं, फंसने का चांसेस बहुत हाई है। कौन सा स्विंग हो जाएगा, देखिए बहुत लोग क्या करेंगे यहाँ पे गलती, फ्लैट ओपन हुआ ऊपर गया, जैसे ये स्विंग को तोड़ा, चलो डब्ल्यू आ गया या फिर चलो priceaction आ गया, हम बाई करते हैं। लेकिन ये प्रॉपर स्विंग नहीं है, हो सकता है थोड़ा ऊपर गया 48,080 का लिक्विडिटी लिया, ट्रेंड लाइन को रिटेस्ट करके मार्केट गिर गया। तो be cautious about, about that because India Vix थोड़ा सा भी स्पाइक कर जाएगा तो कल हमें एक भयंकर एक्सपायरी देखने को मिल सकता है जहां पे ट्रेंडिंग और साथ ही साथ अच्छा खासा हमें, और इंडिया Vix याद रखिए इंडिया Vix कम है तो ऑब्वियसली ऑप्शन का प्राइसेस भी कम है। मतलब अगर हम देखेंगे 47,935, इसका अगर हम एट द मनी देखते हैं जैसे 47,900, इसका आप पुट देखिए एक सौ तीस रुपए एक सौ पैंतीस रुपए चल रहा है, जो कि नॉर्मली एक सौ सत्तर रुपए एक सौ अस्सी रुपए चलता है। तो कहीं ना कहीं कल सुबह होते होते ये शायद आपको नब्बे रुपए अस्सी रुपए में भी मिल जाए। तो याद रखिए इस चीज को, ये बहुत कल मजेदार हमें एक एक्सपायरी देखने को मिल सकता है। कल का दिन ऐसा होने वाला है जहां पे पैसा two fold three fold times बढ़ने का चांसेस बहुत होता है। अगर आपके पास प्रॉफिट है then don't miss out tomorrow's day. कौन सा कौन सा लेवल होगा, फ्लैट ओपन होगा, I will wait. अगर ऊपर जाता है इस स्विंग के ऊपर निकलते मैं बाई नहीं करूंगा, मैं वेट करूंगा। 48,080 के आसपास से, ये एरिया के आसपास से liquidity grab, SMC, 15 minute setup. 15 minute setup का वीडियो नहीं देखा है तो जाके एक बार जरूर चेकआउट कीजिए, बहुत पावरफुल सेटअप है। 15 मिनट सेटअप, एसएमसी, कुछ भी टाइप का मुझे अगर सेटअप यहाँ पे दिख जाएगा, मैं ये एरिया के आसपास से एक बार मार्केट को शॉर्ट करना पसंद करूंगा बैंक निफ्टी को पर्सनली। ओके, इनकेस अगर फ्लैट ओपन होकर ये ऊपर ना जाके नीचे आता है तो मैं कैसे ट्रेड करूंगा? नीचे आएगा तो सिंपल है, बैंक निफ्टी के पास दो दो जगह होने वाला है जहां पे हमें वॉचफुल जोन करना पड़ेगा। I am sorry for the background noise, ठीक है। कौन सा कौन सा दो दो जगह होगा? पहला जगह हो जाएगा ये वाला वॉच जोन, नेक्स्ट जगह हो जाएगा ये वाला वॉच जोन, और लास्ट एंड फाइनल हो जाएगा ये 47,240, अ, 250 के आसपास। तो अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपन होकर नीचे आता है, ये जो स्विंग बना है 47,898 मतलब 900 के आसपास, इसको तोड़ते ही हम एक बार शॉर्ट कर सकते हैं। कहां तक का टारगेट के लिए? 100 पॉइंट का पहला टारगेट। अब आपको सुन के हंसी आ सकता है, 100 पॉइंट का पहला टारगेट। देखो देखिए जैसा मार्केट है हम वैसा रिएक्ट करेंगे। अब 100 पॉइंट का जोन निकल के आ रहा है, हम क्या कर सकते हैं वहां पे? आप मैक्स टू मैक्स ये कर सकते हैं कि आप ट्रेड मत लीजिए, लेकिन अगर ट्रेड बनता है तो एक बार हम जरूर लेने की कोशिश करेंगे। तो फ्लैट ओपन होकर अगर नीचे आता है तुरंत क्रॉस कर सक-, करते ही हम ले सकते हैं 100 पॉइंट का टारगेट, जो कि होगा 47,800 तक। यहां पे आके मार्केट एक बार रिएक्शन दे सकता है, एक, अ, 50 मूविंग एवरेज का डायनामिक सपोर्ट भी मिलेगा अगर आप ठीक से देखेंगे तो मोस्ट प्रोबेबली मिलने का चांसेस है। अच्छा थोड़ा ऊपर है तो कहीं ना कहीं एक फेक डाउन भी दे सकता है, तो 50 मूविंग एवरेज को भी आपको ठीक से देखना पड़ेगा। और 47,800 के आसपास से आके मार्केट एक बार रिएक्शन देके फिर तोड़ सकता है, या फिर एक बार रिएक्शन देके वो कंटिन्यू कर सकता है, तो उसमें हम सेकंड हाफ देखेंगे, ठीक है। तो क्या क्या हो जाएगा, सबसे बढ़िया ट्रेड हमें तभी मिलेगा अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके ऊपर जाता है या छोटा मोटा गैप अप ओपन होता है। लेकिन अगर फ्लैट ओपन होकर नीचे आता है तो वहां पे थोड़ा टैक्टिकली सेल ऑन राइज करके हम मैं चलना पसंद करूंगा। ओके, इनकेस अगर गैप अप ओपन होता है तो प्लान वही रहेगा, 48,080 के नीचे ही मैं शॉर्ट करने वाला हूं, अनलेस एंड अनटिल मार्केट 48,080 के ऊपर गैप अप ओपन ना हो जाए। अगर इसके ऊपर गैप अप ओपन हो जाता है तो कहीं ना कहीं सेलिंग प्रेशर फिर से कम होने वाला है, एक और दिन मार्केट खींच सकता है। आने वाले टाइम पे एक बार प्रॉफिट बुकिंग, देखिए एक बार प्रॉफिट बुकिंग तो आना ही है, बिकॉज इंडिया Vix 10 के आसपास चल रहा है, कभी भी तो तेरह साढ़े तेरह जा सकता है, तब एक प्रॉफिट बुकिंग आएगा। लेकिन अगर कल गैप अप ओपन होता है तो कल शायद वो दिन ना होगा, या फिर एक और हो सकता है अगर कल भी इस तरह का सेलिंग कैंडल हमें देखने को मिल जाता है तो कल और रुकेगा नहीं। जैसे दो दिन देखिए ट्राई किया प्रॉफिट बुकिंग का, हो नहीं पाया, दो दिन ट्राई किया, हो नहीं पाया। देखिए लास्ट दिन में मतलब लास्ट जो ट्रेडिंग सेशन था वहां पे फिर भी बाइंग प्रेशर आया, आज थोड़ा फ्लैट प्रेशर है, और कल भी अगर गैप अप ओपन होकर ये प्रॉफिट बुकिंग पे आता है तो वो पूरा पूरी तरीके से सेलिंग प्रेशर में आ जाएगा, जो कि एक टेक्टिकल प्ले हमें देखने को मिल सकता है बैंक निफ्टी में, ठीक है, याद रखिएगा। तो अगर गैप अप ओपन होता है 48,080 के नीचे ये एरिया के आसपास I am going to short the market, इसके ऊपर ओपन होता है और सेलिंग वाला कैंडल मुझे देखने को मिलता है तो मैं वहां पे कुछ सोचूंगा नहीं, जैसे क्रॉस करेगा I am going to punch some quantity और एक छोटा सा PRICE ACTION आ जाएगा इस तरह से। मैं यहाँ पे और क्वांटिटी एड ऑन कर दूंगा। लास्ट डे में बाउंस आया, आज रुका, नेक्स्ट अगर कल ऐसा होता है तो वो पूरा फॉल फॉल आउट कर जाएगा, जो मार्केट को कहीं ना कहीं ये 48,800, 47,800 और 47,650 के आसपास लेके आ सकता है, ठीक है। छोटा छोटा रेंज आएगा लेकिन चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। देखिए हम सेल सेलिंग मार्केट पे नहीं है जहां पे हमें 400-500 पॉइंट का फॉल देखने को मिल जाएगा, लेकिन हम ऐसे मार्केट पे अभी खड़ा हुआ है, खड़े हुए हैं कि दो ढाई सौ पॉइंट बहुत फास्ट आ सकता है, फिर कवर कर सकता है, तो वो फॉल को मिस आउट नहीं करना है, बिकॉज ये रैंडम नहीं होगा, ये प्रॉपर लेवल से होगा, ठीक है। जब प्रॉपर लेवल से होगा I will definitely tell you guys, okay. अब अगर गैप डाउन ओपन होता है, बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन होता है, तो वो फॉल ऑलरेडी आ चुका हुआ होगा ओवरनाइट, तो वहां पे मैं profit booking setup buying side में देखूंगा, जैसे 47,630, 640 के आसपास से अगर 640 के आसपास से अगर मुझे कोई 15 मिनट सेटअप बाइंग सेटअप देखने को मिलता है, आई कैन बाई here, और कहीं ना कहीं क्लोजिंग प्राइस तक का टारगेट, उसके बाद मैं फर्दर डिसाइड करूंगा कैसे क्या करना है, ठीक है। इनकेस अगर गैप डाउन, छोटा मोटा गैप डाउन ओपन होता है तो मजा नहीं आएगा, फिर मजा खराब हो जाएगा। तो मजा कैसे हम करेंगे, तो सेकंड हाफ में मैं देखूंगा, अगर मान के चलते छोटा मोटा गैप डाउन ओपन हुआ, ये एरिया के आसपास जाके रिएक्शन लिया, उसके बाद डे हाई का लिक्विडिटी ले रहा है या प्रीवियस डे क्लोजिंग प्राइस का लिक्विडिटी ले रहा है, उसके बाद मुझे कोई रिजेक्शन कैंडल मिल रहा है तो मैं शॉर्ट कर सकता हूं, otherwise I am I won't be interested until second half में कुछ अच्छा खासा मुझे देखने को मिलता है, ठीक है। और एक चीज ट्रेडिशनल आपको यहाँ पे ऐसा भी एक रेंज जैसा दिखेगा, बिल्कुल दिख रहा है ट्रेडिशनल एक ऐसा एक रेंज जैसा। अगर आप ये रेंज के आसपास ट्रेड करना चाहते हो तो कर सकते हो, लेकिन हम ट्रेडिशनल चीजों को Follow नहीं करते बिकॉज यहाँ पे रेंज ब्रेकडाउन दिखा के मार्केट ऊपर जाके फिर गिर सकता है, तो ये सारी चीजों से हम बचने के लिए स्मार्ट मनी को यूज करते हैं। ओके, चलिए एक बार थोड़ा सा अब निफ्टी चेकआउट कर लेते हैं, निफ्टी में कौन सा कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल्स हो जाएगा। Similar kind of story, Nifty में मेरा टारगेट कहीं ना कहीं 22,500 तक का था, 22,500 तक का था, लेकिन आज भी मार्केट गैप अप ओपन होके 450 के आसपास से जो सेलिंग प्रेशर आया, उसके बाद Vix भी अप हो गया और कहीं ना कहीं मार्केट पे सेलिंग प्रेशर हमें कॉन्स्टेंटली देखने को मिल रहा है, प्रॉफिट बुकिंग जिसे हम बोलते हैं। तो कहीं ना कहीं हमें साफ दिख रहा है कि शायद 22,500 अब वन गो में ना जाए, थोड़ा सा मार्केट थोड़ा सा फ्लैट प्रॉफिट बुकिंग में आए और उसके बाद आने वाले हफ्ते में या नेक्स्ट हफ्ते में मार्केट पे एक बाइंग प्रेशर हमें देखने को मिले, तो उसके हिसाब से भी मुझे रेडी रहना पड़ेगा बिकॉज एक ट्रेंड लाइन के नीचे सक्सेसफुली कैंडल क्लोजिंग भी दे चुका है। तो अब अगर निफ्टी में फ्लैट ओपन होकर मार्केट ऊपर जाता है, unless unless and until Nifty ये जोन के ऊपर जाके एक कैंडल क्लोज नहीं करता है, जो कि हो जाएगा लगभग लगभग मैं मान के चलता हूं 22,420, ठीक है, बाईस हजार चार सौ बीस। तो 22,420 के ऊपर जाके अगर 15 मिनट का कैंडल क्लोज नहीं करता है, 15-20 मिनट 30 मिनट सस्टेन नहीं करता है, मैं बाइंग के बारे में देखूंगा नहीं, मैं क्या करूंगा, सेल ऑन राइज करूंगा। मतलब अगर फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपन होके अगर मान के चलते मार्केट फ्लैट ओपन होता है, निफ्टी फ्लैट ओपन होने के बाद ऊपर जाता है, ऊपर जाके ये सारे एरिया के आसपास से 22,420 के आसपास से एसएमसी सेटअप, 15 मिनट सेटअप, रिजेक्शन सेटअप या फिर कैंडल स्टिक का सेटअप या फिर ट्रेडिशनल कुछ भी हो जाए या फिर स्नाइपर कुछ भी मुझे मिल जाए, मैं ये एरिया के आसपास से एक बार मार्केट को शॉर्ट करूंगा, थोड़ा ऊपर का एसएल लेके कहीं ना कहीं ये जोन तक का टारगेट लेके चलना पसंद करूंगा, ठीक है। ये हो जाएगा फ्लैट ओपन होके नीचे का। इनकेस अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके नीचे ना आके माफ कीजिए फ्लैट ओपन होकर ऊपर का, इनकेस अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर ऊपर ना जाकर नीचे आता है तो मैं कैसे ट्रेड करने वाला हूं, तो थोड़ा सा ट्रिकी हो सकता है। यहाँ पे एक लिक्विडिटी लिया जा चुका है, तो अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर नीचे आता है तो तुरंत निकलते मैं एक बार छोटा क्वांटिटी तो शॉर्ट करना जरूर पसंद करूंगा, बिकॉज फ्रेश डे का मोमेंटम होने वाला है। अब यही चीज अगर बारह बजे होता, आज अगर जैसे हो रहा था तब मैं नहीं लेता, लेकिन कल फ्रेश डे का मोमेंटम होने वाला है तो कहीं ना कहीं हो सकता है एक ड्रैग डाउन दे दे, फिर ऊपर जाए फिर नीचे आए, तो ये ड्रैग डाउन को मैं मिस नहीं करना चाहूंगा। तो अगर फ्लैट ओपन होकर तुरंत नीचे आता है, जो कि हो जाएगा twenty two thousand three hundred and fifty, twenty thousand three hundred fifty four के आसपास, अगर ये लेवल को तुरंत फ्लैट ओपन होकर तुरंत तोड़ रहा है, तुरंत फ्लैट ओपन होकर तुरंत तोड़ रहा है, तो मैं एक बार शॉर्ट करूंगा थोड़ा सा क्वांटिटी और कहीं ना कहीं टारगेट रखना पसंद करूंगा पहले 300 के आसपास, 50 पॉइंट इनफ होगा एक गो में। उसके बाद मैं ट्रेल आ, कुछ फर्दर एक्शन के ऊपर डिसीजन लेना पसंद करूंगा, ठीक है। और आ, एक और चीज मैं बताऊंगा, ये थोड़ा सा ट्रेडिशनल टाइप का ट्रेड होगा, जैसे फ्लैट ओपन होकर तुरंत नीचे, just like in bank Nifty flat open होकर तुरंत नीचे, तो इन सारे ट्रेड्स जब बनता है ना, मैं यहाँ पे मिनिमम क्वांटिटी लेता हूँ। अगर मैं दस लॉट से ट्रेड करता हूँ तो मैं यहाँ पे दो लॉट लेता हूँ, बिकॉज मैं नहीं चाहता मेरे हाथ से कोई मूवमेंट मिस हो, लेकिन मैं ये भी नहीं चाहता कि ट्रेडिशनल वे में मैं कोई ट्रेड करूं, बिकॉज इस तरह का ट्रेड्स दस में से दो बार ही सक्सेसफुल होते हैं। तो याद रखिएगा, इनमें अगर आप ट्रेड कर रहे हो तो क्वांटिटी को बहुत छोटा रखिएगा, क्वांटिटी को बहुत हल्का रखिएगा, फोमो में आके मत ट्रेड कीजिएगा। क्या होता है ना, दस में से दो दिन मार्केट ऐसे फ्लैट ओपन होकर नीचे आ जाएगा और दो दिन आपने शायद पैसा बना लिया, लेकिन बाकी आठ दिन क्या करेगा मार्केट, पूरी तरीके से लिक्विडिटी को हंट्स करेगा, नीचे आएगा, आपका लिक्विडिटी लेके फिर नीचे आएगा। तो ये वाला जो स्पाइक होगा उल्टा साइड में, एज एन ऑप्शन बायर आप यहाँ पे बैठे नहीं रह पाएंगे, और अगर आप बैठे रह रहे हो तो वो जुआ जैसा हो जाता है कि या तो यहां से ऊपर भी जा सकते हैं या नीचे भी आ सकता है, राम भरोसे। वो चीज हम नहीं करते। तो प्लीज अगर आप ये ट्रेड ले रहे हो तो क्वांटिटी कम रखिएगा, अदरवाइज अगर स्मार्ट ट्रेड आपको मिल रहा है then go for the full quantity, okay. तो ये फ्लैट ओपन होकर नीचे का ऊपर का हमने डिस्कस कर लिया। अब गैप अप और गैप डाउन की बात कर लेते हैं। अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है, कहां पे ओपन होता है, अगर twenty two thousand four twenty के ऊपर ओपन होता है तो वहां पे ये चीज वॉइड हो जाएगा। कल के लिए भी हो सकता है कल खींच दे फाइव हंड्रेड के बाद ही एक हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिले, या फिर कल भी अगर हमें बाइंग सेलिंग प्रेशर देखने को मिलता है जस्ट लाइक आज और येस्टरडे जैसा हुआ था, तो हम मान के चल सकते हैं सेलिंग प्रेशर आ सकता है। बिकॉज येस्टरडे क्या हुआ था, सेलिंग प्रेशर आया, मार्केट कवर गया। आज क्या क्या हुआ, सेलिंग प्रेशर आया, मार्केट साइडवेज हो गया। तो कल भी अगर selling pressure gap up open होने के बाद आता है तो वो ना तो कवर करेगा ना तो साइडवेज रहेगा, वो फॉल ऑन कर जाएगा। बिकॉज दो दिन बायर्स ने ट्राई किया, अब अगर नहीं हो रहा है तो वो भी सोचेगा कोई बात नहीं हम नीचे से ले लेंगे, बिकॉज जितना सस्ता हमें मिलेगा उतना ही हमें अच्छा होगा। ये ऐसा उनका सोच हो सकता है, प्रोबेबिलिटी बहुत हाई है, ठीक है। तो अगर गैप अप ओपन होता है चार सौ बीस के ऊपर और इस तरह का selling pressure open is equal to high candle मिल जाता है, तो इस कैंडल्स के नीचे जैसे निकलेगा इस तरह का कैंडल बना के, अगर मान के चलते इस तरह का कैंडल बना दिया और अगर पाँच सौ के आसपास से ओपन हो रहा है तो और बढ़िया बात है, तो, तो फिर हम टारगेट भी आ गया और सेलिंग प्रेशर भी आ गया। तो इस तरह का कैंडल के नीचे जैसे निकलेगा मैं यहाँ पे एक बार शॉर्ट कर दूंगा, मिडिल कैंडल का फिफ्टी परसेंट के आसपास स्टॉप लॉस देके तीन सौ पचास का फर्स्ट टारगेट और लास्ट टारगेट कहीं ना कहीं दो सौ पचास के आसपास का मैं रख के चलना पसंद करूंगा, ठीक है। इनके अगर छोटा मोटा गैप अप ओपन होता है चार सौ बीस के नीचे तो चार सौ बीस के आसपास से वही सेलिंग वाला जोन के हिसाब से मैं देखना पसंद करूंगा, जस्ट लाइक फ्लैट ओपन होकर ऊपर का, ठीक है। इनकेस अगर गैप डाउन ओपन होता है, कहां पे ओपन होता है, अगर गैप डाउन ओपन होता है बहुत बड़ा दो सौ पचास के आसपास, तो ऑलरेडी एक मूवमेंट हो चुका हुआ होगा, उस तरह का बाइंग मार्केट पे इंडिया Vix ऑलरेडी हमें तेरह चौदह पे देखने को मिलेगा अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है तो तेरह चौदह से फिर से कूल ऑफ होकर बारह साढ़े ग्यारह तक आ सकता है। तो वहां पे क्या होगा, फर्स्ट हाफ में एक बाइंग हमें देखने को मिल सकता है। तो प्रॉफिट बुकिंग सेटअप या फिर कुछ भी अच्छा खासा बाइंग सेटअप मुझे मिल जाता है, मैं यहाँ से एक बार बाई करना पसंद करूंगा और क्लोजिंग प्राइस तक का टारगेट लेकर चलना पसंद करूंगा, या फिर कोई भी मुझे priceaction अगर देखने को मिलेगा लिक्विडिटी का टारगेट लेकर चलना पसंद करूंगा। और सेकंड हाफ में अगर ये ऊपर जाता है तो ऊपर, नीचे आता है तो नीचे, जिस तरह का प्रोसेस होगा priceaction बनेगा उस तरह का डिसीजन मेरा रहेगा, ठीक है। ये हो जाएगा गैप डाउन में बहुत बड़ा। और अगर छोटा मोटा गैप डाउन ओपन होता है जस्ट लाइक बैंक निफ्टी, मजा थोड़ा खराब हो सकता है। फिर क्या हो सकता है ना, मिडिल में ओपन होगा, नीचे भी जा सकता है ऊपर भी जा सकता है। मैं देखूंगा लिक्विडिटी कहाँ पे, अगर ऊपर जाएगा तो शायद ट्रेड मिल सकता है लिक्विडिटी या फिर प्रीवियस डे क्लोजिंग के आसपास का लिक्विडिटी लेने के बाद। और इनकेस अगर नीचे आता है तो फिर वो रैंडम हो जाएगा, एसएल लगाने का जगह नहीं मिलेगा, तो मैं ये दो सौ पचास, twenty two thousand two fifty के आसपास से एक बार बाइंग करना ही पसंद करूंगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा सारा पॉसिबल सिचुएशंस बैंक निफ्टी और निफ्टी के लिए। बहुत ही डिटेल में मैंने अपना प्लान आप लोगों के साथ शेयर कर दिया और हर रोज मैं करता हूं बिल्कुल डिटेल में, because इसके बाहर का अगर कुछ आता है then I am not comfortable enough, I am not comfortable to do trading. जैसे कल आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया था बैंक निफ्टी में अगर क्लोजिंग प्राइस का आसपास से हमें कोई ट्रेड मिलता है तो हम लेंगे। यहाँ पे एक ट्रेड बना था, लेकिन यहाँ पे देखिए कॉन्स्टेंटली मार्केट साइडवेज हो जा रहा है, तो मजा नहीं आया। तो कुछ भी बनेगा मैं उसी के अकॉर्डिंगली एक्ट करूंगा। उसके बाद टारगेट आएगा कोई दिक्कत नहीं, स्टॉप लॉस आएगा कोई दिक्कत नहीं, स्टॉप लॉस जाएगा मेरा दो रुपए जाएगा, तीन रुपए जाएगा, दो रुपए जाएगा, तीन रुपए जाएगा, टारगेट आएगा मेरा नौ रुपए आएगा, दस रुपए आएगा। मैं तीन दिन भी लॉस करूंगा तो मेरा नौ रुपए जाएगा। मैं अगर चार दिन भी प्रॉफिट करता हूं तो मेरा चार इंटू नौ छत्तीस रुपए आएगा, तो नौ इंटू छत्तीस वन इस टू फोर का आर आर आ रहा है, तो I am happy with that. तो ये चीज को देख कर एक बार ट्रेड कीजिएगा। Profit and loss are part of game, वो आपका बाई प्रोडक्ट होगा आपका ट्रेडिंग का। ट्रेड पे फोकस कीजिए, अच्छा ट्रेड बनता है गो फॉर इट, अच्छा ट्रेड नहीं बनता है तो डोंट गो फॉर इट, या फिर क्वांटिटी कम करके जाइए। But always think it like it that it is a long term process. ये एक दिन में लैम्बोर्गिनी जैसा कोई काम है ही नहीं। आप सोचिए ना, आप एक दिन में one is to twenty twenty ले लिए, आप एक लाख से दस लाख बना दिए, क्या आपका जिंदगी भर का कमाई हो गया? क्या आप हम वहां पे रुक जाएंगे? क्या आपका दस लाख से पेट भर जाएगा? क्या आप ट्रेडिंग नहीं करेंगे? अगर आप कर ही रहे तो एक दिन में दस लाख क्यों कमाना है? ओवर द पीरियड दस साल में दस करोड़ कमाइए ना, उस तरह का। मैं बस एक हाइपोथेटिकल आपको सिचुएशन बता रहा हूँ, एब्सोल्यूट वैल्यूज में मत जाइएगा, लोग नहीं तो हंस देंगे और कमेंट में मुझे <laughs> पता नहीं क्या क्या बोलेंगे। चलिए बहुत हो गया लेक्चरबाजी, तो ये सारा लेवल्स हो जाएगा। अगर लेवल अच्छा लगता है, आप लोगों को हेल्प मिलता है तो do like share and subscribe, because subscription आते नहीं है, लोग देख के चले जाते हैं। Anyway it's up to their, it's their choice obviously. तो subscribe जरूर कर दीजिए चैनल को। मिलेंगे कल लाइव ट्रेडिंग में, मैं कल जरूर आने वाला हूँ, फर्स्ट हाफ हो सेकंड हाफ हो, जब भी मौका मिलेगा। आज नहीं आ पाया ड्यू टू पूजा था, पूजा अटेंड करना था। चलिए तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। नीचे INSTAGRAM और TELEGRAM का लिंक दिया हुआ है, जाके एक बार जरूर चेकआउट कीजिए। मेंटरशिप प्रोग्राम का भी लिंक दिया हुआ है, जाके एक बार जरूर चेकआउट कीजिए। बहुत ही पॉकेट फ्रेंडली प्राइस में आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। इस तरह का डिटेल एनालिसिस हम वहां पे सीखते हैं, आपको किसी के ऊपर डिपेंड करने की जरूरत नहीं होगा। इस तरह का डिटेल एनालिसिस स्ट्रक्चर मैपिंग के साथ आप कर पाएंगे, मार्केट के साथ, प्राइस के साथ आप एक दोस्ती बना पाएंगे जो आपको फर्दर प्रोसेस में बहुत हेल्प करने वाला है। चलिए आज के लिए इतना ही, take care, bye bye, trade smartly.